तो पिर ये विद्यारती हो जो question आपके आपके सामने है हम आपको एक second में ये question का answer करा सकते हैं बता सकते हैं बस आप एक बार का solution देख लीजी ताकि आप समझ जाएंगे देखिए question क्या है आपका root 29 plus root 27 बटे root 29 minus root 27 plus root 29 minus root 27 बटे root 29 plus root 27 देखिए लसन क्या हैगा आपका देखिए अब जराब द्यान दे ये वाला आपका कड़ जाएगा तो क्यों जाएगा आपका क्यों जाएगा आपका root 29 plus root 27 का whole square हो जाएगा इसी तरीके से आपका plus वाला ये पूरा step कर जाएगा minus वाला आपका 29 minus root 27 का whole square हो जाएगा अब जराब ध्यान दे नीचे वाला आपका क्या है एक बार plus में एक बार minus में तो ये आपका 29 minus 27 हो जाएगा फार्मूले से इसी तरीके से आप a plus b का whole square खोलेंगे तो क्या मिल जाएगा आपको एक square plus b का square दोनों का दुगना करेंगे तो यहाँ पर आपका ये जोड़ भी जाएगा तो 29 और 27 आपके कितने हो जाएगे 56 56 हो जाएगे और plus में आपका दो रूड 29 गुणा 27 आपका आजाएगा इसी तरीके से आप ये वाला खोलेंगे तो ये आपका minus में है तो आपका 56 माइनस दो रूड 29 गुणा 27 ये आपका आजाएगा अब ज़रह आप ध्यान दें ये वाला आपका ये कड़ जाएगा क्योंकि minus plus में है आगे आप देखिए 56 जब आप जोड़ेंगे तो 6-6-12 के 2 और 5-5-10 और 11 हुजाएगा बटे में आपका ये दो रहेगा इसको जब आप सौल करेंगे तो 2-5-10-2-6-12 तो क्या आगे आपका 56 आपका आंसर आगे लेकिन ये lengthy method है इसका आप यूज ना करें ये आपका lengthy और लंबा method है आप इसका यूज ना करें देखिए shortcut बाला क्या है आप कोशन में 29 नोट करें हो 27 नोट करतें प्लस में अगर आपका बीच में प्लस है तब आप प्लस करेंगे बरना ये rule नहीं लगेगा देखिए अगर आपका यहाँ पर प्लस है तब अंसर देख सकते हैं निकाल सकते हैं आप केबल स्वलूसन को complete समझे लें ताकि आप समझ जाएं एक बार complete देख लेंगे तो आप समझ जाएंगे उसके बाद आप अराम से कोशन देखकर एक सेकंड में अंसर कर सकते हैं निकाल सकते हैं आपको स्वलूसन की जरूरत नहीं पड़ेगी आप वीडियो को सबसे पहले सबस्क्राइब करें ताकि आपको सबसे पहले important